कुलू जिला के मनाली उपमंडल में मंगलवार रात को डेड़ फुट बर्फबारी के बीच हाम्टा के जंगलों में फसे दिली और राजस्थान के तीन परियाटकों को रेस्क्यू कर लिया गया है एसपी कुलू गॉरफ सिंग ने बताया थाना मनाली में कंट्रोल रूम से सूचना मिली की हाम्टा के पास कुछ परियाटक रास्ता भूलने के कारण जंगल में फसे हैं सूचना मिलते ही पुलिस ने रात को ही रेस्क्यू दल रवाना कर दिया राद भर सैथन पांडू रोपा डैम साइट आदी जगहों पर सर्च अभ्यान चलाने के बाद हाम्टा जंगल से तीन सैलानियों को रेस्क्यू किया गया पुलिस के टीम और स्थानिय लोगों की सहाईता से सैथन नाला से करीब दो किलोमीटर नीचे हाम्टा जंगल में बर्फ के नीचे फसे सैलानियों को सुरक्षित रेस्क्यू किया गया जिनकी पहचान शाहिद और इमरान खान निवासी करोल बाग नई दिल्ली जबकि तीसरा रेहान निवासी राजस्थान का रहने वाला है स्पी कुलो ने सभी पर्याटकों से अपील की है कि उंचे पहाडिक शेत्रों में स्थानिय गाइड की मदद से ही जाएं और समय रहते वापिस आ जाएं हिमाचल दस्तक वेब टीवी के लिए कुलो से संदीप श्रमा